दोस्तों भारत सरकार One Nation One Card के तहट जन्म मृत्यू पंजी करन कानून 1979 में संसोधन करने जा रही है ऐसा माना जा रहा है कि यह कानून 2022 में जन्गणना सुरू होने से पहले हर राजियों में लागू हो जाएगा इस नए कानून के लागू होने के बाद ना सिर्फ जन्म और मृत्यू का पूरा डाटा केंदरे इस तर पर जमा होने लगेगा बलकि इस डाटा के अधार पर NPR यानी National Population Register, आधार, ड्राविंग लासिंस और पास्पोर्ट समें दूसरे डाटा भी अपडेट हो जाएगे इस कानून के प्रभावी होने से जन्म मृत्यू का पूरा फॉर्मेट एक हो जाएगा यानि कि पहले कानून की तरह अलग-अलग जन्म मृत्यू प्रमार पत्र की आउशक्ता नहीं रह जाएगी इसके लागू होने से सबी राजियों के इस तर पर ही एक प्रकार के डाटा त्यार हो सकेंगे और इनी डाटा से केंदर सरकार अपने बागी डाटा बेस को अपडेट करेगी वहीं इस कानून के लागू होने से इसका सीधा फायदा यह होगा कि केंदरी यूजनाओ के पात्र लोगों की मोनिटरिंग केंदरी इस तर पर हो सकेगी आईए अब यह भी जान लेते हैं कि इस कानून के आने से क्या-क्या बदला हो सकते हैं इस कानून के संसोधन से सरकारी डाटा बेस को डिजिटल बनाने में असानी हो जाएगी आपको बता दें कि अभी राजियों के पास सभी मैनुवल आंकडे मौजूद हैं इस कानून के आने से हर राजियों को ये आंकडे डिजिटल करने होंगे इसे से पूरी प्रक्रिया एक ओनलाइन मोट पर अधारित हो जाएगी अभी राजियों से वार्सिक रिपोर्ट के रुप में आंकडे केंदर के पास जाते हैं इस कानून के आने के बाद राजियों में जन्म मृत्यू का आंकड़ा दर्ज होते ही केंदर के पास खूद यह डाटा अपलोड हो जाएगा आखिर इस पूरे प्रक्रिया को चलाया कैसे जाएगा यह भी जान लेते हैं इसके तहत हर राजि में राजि सरकार की और से न्यूक चिफ रजिस्टरार को केंदर की और से तैय किये गए फोर्मेट में यूनिफाइड डाटा रखना होगा और इसे केंदर में रजिस्टरार जनरल आफ इंडिया को भेजना होगा आपको बता दें कि इस कानून से भारत में होने वाली जनगर्णा पर भी प्रभाव पड़ेगा इस कानून के आने से जनगर्णा के हर 10 साल बाद मिलने वाले आंकड़े का इंतिजार खत्म हो जाएगा इसी के साथ जनगर्णा में खर्च होने वाले 10 अजार करोड रुपे भी पचेंगे आखिर केंदर में डाटा बेस बनने से क्या लाब होंगे यह भी जान लेते हैं दोस्तों भारत में कई तरह के पहचान कार्ड मौझूद हैं इनमें आधार कार्ड, लाइसेंस, पासपोर्ट, रासन कार्ड, मतदाता प्रमाण पत्र आदी सामिल हैं और इस तरह के डाटा बढ़ते जन संख्या के साथ साथ बढ़ते ही जा रहे हैं और किसी की मृत्तु के बाद भी यह डाटा सक्रिय रहते हैं केंद्रे इस तरह पर ताजा डाटा होने से मृत्कों के डाटा को पूरे इस तरह से हटाया जा सकेगा वहीं इस कानून में नए प्रावधान के साथ अनाथ, सड़क पर बे सहारा छोड़े गए या गोद लिएगे बच्चों के परमार पत्रों को भी केंद्रे कानून के जरिय मानेता दी जाएगी इसे सामाजिक सुरक्षा को भी बढ़वा मिलेगा तो दोस्तों इस खबर में इतना ही मिलते हैं एक नए फेक्ट के साथ और थैंक्स पर वाचिंग